instagram पर आप अपने अकाउंट पे विजिट करके देन थ्री डॉट पे क्लिक करके setting एंड प्राइवेसी में जाते हो। यहाँ पर आप जैसे ही स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पर आपको एक फीचर नज़र आता है जिसका नेम है Hidden Words. काफ़ी लोगों को तो इसकी नॉलेज है बट काफ़ी लोगों को इसकी नॉलेज नहीं है एंड जिनको नॉलेज है वो इसको अच्छे से सेट भी आज तक नहीं कर पाए, मतलब इसकी setting वो आज तक नहीं कर पाए। Hidden Words क्या है मैं आपको बताने वाला हूं और इसकी आपको setting कैसे करना है मैं आपको फुल setting करवा दूंगा, डोंट वरी। आपको Hidden Words पे क्लिक कर देना है। गाइस ये जो setting है ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपकी वीडियो पर अच्छे खासे व्यूज़ आते हैं एंड बहुत ज़्यादा Comment आता है एंड बहुत ज़्यादा मैसेज आता है। ज़्यादा Comment और ज़्यादा मैसेज वालों के लिए ये होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बेसिकली इसका यूज़ गर्ल के लिए होता है। अगर गर्ल को उल्टा सीधा Comment आता है I love you इस तरह से मतलब उल्टा सीधा बोला जाता है तो उनके लिए तो ये setting बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भाई बॉयज़ को भी कोई धमकी दे रहा है, कोई गाली दे रहा है, कोई कुछ कर रहा है तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पर फर्स्ट है हार्मफुल और ऑफेंसिव कमेंट्स एंड मैसेज। ऐसी Comment जो आपको हानिकारक मतलब आपको नुकसान पहुंचा सकती है, या फिर ऑफेंसिव। ऑफेंसिव का मतलब है आपत्तिजनक। ऐसी Comment जिसमें आपको धमकी दी जा रही है, गालियाँ दी जा रही है, उल्टा सीधा बोला जा रहा है, तो ये आप अगर हाइड कमेंट्स ऑन कर दोगे, अब आपको हार्मफुल एंड ऑफेंसिव Comment आती है, ऑटोमेटिक instagram इसको हाइड कर देगा। इसके अलावा यहाँ पर instagram ने इसका एक और अल्टरनेटिव setting दिया है जिसका नेम है एडवांस Comment फिल्टरिंग। काफ़ी बार ऐसा होता है कि आपको किसी ने Comment सही किया है बट फिल्टर ना होने की वजह से instagram का एल्गोरिथम को रखता है कि ये Comment गलत है, तो वो क्या करता है उसको भी हाइड कर देता है। अगर आप एडवांस Comment फिल्टरिंग को ऑन कर दोगे, अब आपकी एक एक Comment फिल्टर होगा, उसके बाद अगर सही हुआ तो हाइड नहीं होगा। अगर गलत Comment हुआ जो हार्मफुल है एंड ऑफेंसिव, मतलब खतरनाक Comment है जिसके अंदर गालियाँ वगैरह का यूज़ किया जा रहा है या उल्टा सीधा लिखा जा रहा है या धमकी दी जा रही है या फिर उल्टा सीधा बोला जा रहा है, पॉलिटिकली बातें की जा रही है, तो उस तरह की Comment जो खतरनाक है और धमकी वाली है, पॉलिटिकल वाली है, उसको ये ऑटोमेटिक हाइड कर देगा और जो सही होगी उसको हाइड नहीं करेगा। इसके बाद आता है हाइड मैसेज रिक्वेस्ट। अगर आप इसको भी ऑन कर दोगे, अगर मैसेज बॉक्स में आपको कोई गाली देता है, हार्मफुल Comment करता है एंड उसके साथ साथ हार्मफुल आपको मैसेज करता है, उसमें आपको मतलब खतरा है, धमकी दी जा रही है, मतलब ऑफेंसिव मैसेज आता है आपको, मतलब आपसे पॉलिटिकल वाली बातें की जा रही है, धमकी वगैरह दी जा रही है, खतरनाक खतरनाक मैसेज किए जा रहे हैं, गालियाँ मिल रही है पूरी, तो अगर आप हाइड मैसेज रिक्वेस्ट को ऑन कर दोगे तो अब आपको जो भी ऐसा ऑफेंसिव एंड हार्मफुल मैसेज आएगा वो ऑटोमेटिक हाइड हो जाएगा।
वो आपको कहाँ पर नज़र आएगा, सिंपली आपको बैक करना है, बैक करना है, देन यहाँ पर आपको जाना है मैसेज बॉक्स में, देन आपको रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। ये होता है हिडन रिक्वेस्ट, यहाँ पर आप देख सकते हो हिडन रिक्वेस्ट। जैसे आप हिडन रिक्वेस्ट पे क्लिक करोगे यहाँ पर, तो हिडन रिक्वेस्ट के अंदर उसका मैसेज आएगा। तो समझ सकते हो कि ये मैसेज मेरे लिए हार्मफुल एंड ऑफेंसिव हो सकता है, इसलिए ये यहाँ पर है। instagram ने इसको यहाँ पर हाइड कर दिया है। देन इसके बाद आता है custom words for messages and comments. ऐसे मैसेज एंड कमेंट जिनको आप कस्टमाइज़ कर सकते हो कि मुझे इस तरह के कमेंट, हाँ जी, फॉर एग्जांपल आपको बीसी वाला कमेंट आता है या मैसेज आता है, अगर आप बीसी यहाँ पर वर्ड ऐड कर दोगे उसके बाद आपको कोई भी बीसी वाला कमेंट और बीसी वाला मैसेज नहीं आएगा। अगर कोई मैसेज में बीसी लिखता है तो वो ऑटोमेटिक हाइड हो जाएगा, उसी सेक्शन में चले जाएगा जहाँ पर मैंने आपको अभी दिखाया था। समझ जाना यार, इसके अंदर वही वर्ड है जो मैंने वहाँ पर कस्टमाइज में ऐड किया हुआ है। देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, manage custom words and phrases, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे इस पर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर tap to view your list पर क्लिक करना है। मैंने देखो बीसी, फेंक, जान, खुद, एमसी, रील्स, वीडियो, वायरल, इस तरह के कुछ वर्ड यहाँ पर लिस्ट किए हुए हैं। इस तरह की कमेंट और मैसेज मुझे नहीं आते। अगर इस तरह की कोई कमेंट करता है, instagram उसको हाइड कर देता है। कमेंट बॉक्स में ना तो वो मुझे नज़र आता है और ना वो सेकंड बंदे को नज़र आता है, वो अलग लिस्ट में चला जाता है। हाइड लिस्ट में जाके अगर आप देखना चाहो तो देख सकते हो, अदरवाइज वो कमेंट नहीं तो मुझे नज़र आता है कमेंट बॉक्स में और नहीं पब्लिक को आता है। वो नज़र उसको आता है सिर्फ जैसे ही वो बंदा जिसने मुझे कमेंट किया है बीसी वाला, तो अगर वो मेरे कमेंट सेक्शन पर विजिट करेगा तो उसको नज़र आएगा, अदरवाइज किसी को भी नज़र नहीं आएगा, कमेंट सेक्शन में नहीं मेरे को आएगा। और अगर आपको बीसी वाला मैसेज आता है जिसके अंदर बीसी है तो instagram उसको ऑटोमेटिक हाइड सेक्शन में भेज देगा। अब देखो वर्ड ऐड कैसे करना है, यहाँ पर देखो अगर आप ऐसे एम सी एस ऐसा वर्ड ऐड कर दोगे तो सिंपली आपको ऐड कर देना है, हो गया ऐड। इसके बाद अगर आप कोई हैशटैग, हैशटैग एम सी ये ऐड कर दोगे, कुछ भी लिख दोगे ना, ये हो गया ऐड। इसके बाद यहाँ पर आप कोई भी स्टिकर, जिस स्टिकर से आपको हेट है और कमेंट बॉक्स में या मैसेज बॉक्स में आपको वही स्टिकर भेजा जा रहा है, उसको भी अगर यहाँ पर आप ऐड कर दोगे, फॉर एग्जांपल मैं ये वाला ऐड कर देता हूँ, तो यहाँ पर स्टिकर भी ऐड हो जाएगा। वो हैशटैग, वो वर्ड, वो स्टिकर जो जो आपने यहाँ पर ऐड किया है आपके कमेंट बॉक्स में कोई भी नहीं कर पाएगा। अगर करता है instagram हाइड कर देगा। हाइड करने के बाद क्या सीन होगा कि वो कमेंट सेक्शन में किसी को भी दिखाई नहीं देगा। और अगर मैसेज बॉक्स में ये सब आता है तो वो हाइड मैसेज लिस्ट में चला जाएगा रिक्वेस्ट में, राइट। आप लोगों की समझ में आ गया। इसके बाद आपको हाइड कमेंट को ऑन कर देना है और हाइड मैसेज रिक्वेस्ट को। अब इन वर्ड वाली जो भी मैसेज होगी एंड कमेंट होगी तो ऑटोमेटिक वो हाइड हो जाया करेगा। हाइड लिस्ट में जाके आप वो सब देख पाओगे। I hope आप लोगों की समझ में सब कुछ आ गया होगा। इस तरह से आप Hidden Words की setting कर सकते हो। वीडियो को एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक Share Comment तो बनता है, साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।